दोस्तों, जो लोग ये मानते हैं कि भारतीय हथियारों की क्वालिटी अच्छी नहीं है, आज उनको भी पता चल जाएगा कि भारतीय हथियारों में कितना दम है और कैसे Azerbaijan भारतीय हथियारों के सामने थर-थर कांप रहा है। और अब Azerbaijan भारत के हथियारों को काउंटर करने के लिए तुर्की के पास मदद मांगने गया है। Azerbaijan ये चाहता है कि तुर्की से अब भारी संख्या में हथियारों की खरीद की जाए ताकि भारतीय हथियारों को काउंटर किया जा सके। आपके याद ही होगा, भारत और अर्मेनिया के बीच Pinaka multi barrel rocket launcher और एडवांस टो आर्टिलरी गन की एक डील साइन हुई थी, जिसकी डिलीवरी अब भारत ने ईरान के रास्ते अर्मेनिया को करनी भी शुरू कर दी है। और इस डील की वजह से Azerbaijan इतनी बुरी तरीके से बौखलाया हुआ है कि Azerbaijan अब ये चाहता है कि भारत के साथ इस मुद्दे को लेकर बातचीत की जाए। और अब से दो दिन पहले ही Azerbaijan के विदेश नीति के प्रवक्ता ने भारत की एम्बेसी के राजदूत जो Azerbaijan में हैं, उनके सामने इस बात को लेकर रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज आप अर्मेनिया को अपने घातक हथियार ना दीजिए। लेकिन एक तरफ तो Azerbaijan भारत के सामने रिक्वेस्ट कर रहा है, वहीं पर दूसरी तरफ Azerbaijan चुपचाप तरीके से तुर्की से तुर्की का टाइगर रॉकेट लॉन्चर लेने चाहता है। जैसे हमारा Pinaka multi barrel rocket launcher है, सेम टू सेम इसी तरीके से तुर्की का ये टाइगर रॉकेट लॉन्चर है। और अगर भविष्य में अर्मेनिया और Azerbaijan के बीच फिर से युद्ध हो जाता है तो उस कंडीशन में हमें भारत और तुर्की के हथियार आमने सामने देखने को मिलेंगे। और जिस दिन ऐसा होगा उस दिन Azerbaijan को भी अच्छे से पता चल जाएगा कि भारतीय हथियारों में कितना दम है। और जो Azerbaijan अब से छह महीने पहले भारतीय हथियारों का मजाक बना रहा था, यही हथियार भविष्य में Azerbaijan की हालत खराब करने वाले हैं। और अब बात करते हैं कि तुर्की के इस टाइगर रॉकेट लॉन्चर में कितना दम है और हमारे Pinaka multi barrel rocket launcher में कितना दम है। जो तुर्की का ये टाइगर रॉकेट लॉन्चर है, इसकी रेंज 120 किलोमीटर है। वहीं पर Pinaka की रेंज मैक्सिमम 90 किलोमीटर से 120 किलोमीटर है, लेकिन Pinaka की इफेक्टिव रेंज 75 किलोमीटर है। जहां पर टाइगर रॉकेट लॉन्चर में चार बैरल लगी हुई हैं और बैरल को आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि बैरल के अंदर रॉकेटों को लगाया जाता है। वहीं पर Pinaka multi barrel rocket launcher के अंदर 12 बैरल लगी हुई हैं, जो 44 सेकंड के अंदर अंदर बहत्तर रॉकेट दागने में सक्षम है। और इतना तुर्की के इस टाइगर रॉकेट लॉन्चर को रीलोड किया जाएगा, इतना तो Pinaka multi barrel rocket launcher तुर्की के इस टाइगर रॉकेट लॉन्चर को 10 बार उड़ा चुका होगा। और फिलहाल अर्मेनिया और Azerbaijan के बॉर्डर को देखा जाए तो इनके बॉर्डर पर हथियारों की रेंज मायने नहीं रखती है, बल्कि हथियार की फायरिंग रेंज और एक्यूरेसी मैटर करती है।
और इसीलिए ही अर्मेनिया ने भारत के Pinaka multi barrel rocket launcher को चुना है। पर्सनली मुझे उस दिन का इंतजार है जिस दिन भारत की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइल अर्मेनिया को दी जाएगी। हमने आपको टाइगर रॉकेट लॉन्चर और Pinaka की सभी खासियतों के बारे में बता दिया है और अब आप कमेंट कर कर खुद ही बता सकते हैं कि ये टाइगर रॉकेट लॉन्चर Pinaka के सामने कितनी देर तक टिक पाएगा। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.